महालक्ष्मी कथा हिंदू धर्म में एक महत्वपूर्ण धार्मिक कथा है, जो देवी लक्ष्मी को समर्पित है। ये कथा विशेष रूप से महालक्ष्मी व्रत या पूजा के समय कही और सुनी जाती है, जिसका उद्देश्य देवी लक्ष्मी से धन, समृद्धि और सुख की प्राप्ति करना है। कथा इस प्रकार है। बहुत समय पहले एक शहर में एक ब्राह्मण और उसकी पत्नी रहते थे। ब्राह्मण बहुत ही धार्मिक और पवित्र था, लेकिन उसकी पत्नी स्वभाव से क्रोधी और अभिमानी थी। वह अपने पति की पूजा और धार्मिक कार्यों को ठीक से सम्मान नहीं देती थी। एक दिन ब्राह्मण को माता लक्ष्मी की कृपा से स्वप्न में दर्शन हुए। माता ने उसे आदेश दिया कि यदि वह अपनी पत्नी को सुधारना चाहता है और अपने घर में धन समृद्धि चाहता है तो वह महालक्ष्मी व्रत करे। ब्राह्मण ने यह व्रत विधिपूर्वक किया और महालक्ष्मी माता से आशीर्वाद प्राप्त किया। धीरे धीरे उसके घर में धन, सुख और समृद्धि की वृद्धि होने लगी। ब्राह्मण की पत्नी ने ये सब देखा और उसने भी अपनी गलतियों को समझा। वह भी माता लक्ष्मी की भक्ति में लीन हो गई और महालक्ष्मी व्रत करने लगी। इस प्रकार दोनों पति पत्नी ने माता लक्ष्मी की कृपा से सुख समृद्धि प्राप्त की और उनका जीवन आनंदमय हो गया। ये कथा महालक्ष्मी व्रत के महत्व को बताती है और यह भी सिखाती है कि देवी लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए मन, वचन और कर्म से पवित्रता और भक्ति होना आवश्यक है। यह एक छोटी सी प्रेरणादायक कहानी है जो जीवन के महत्वपूर्ण मूल्यों को दर्शाती है। सच्ची खुशी का रहस्य। एक बार की बात है, एक अमीर व्यापारी था। उसके पास धन, संपत्ति और सभी प्रकार की सुख सुविधाएं थीं, लेकिन फिर भी वह हमेशा दुखी और बेचैन रहता था। उसने सोचा, मुझे इतनी दौलत होने के बावजूद खुशी क्यों नहीं मिल रही। वह एक दिन एक संत के पास गया और उससे पूछा, महाराज, मैं बहुत धनवान हूँ, लेकिन फिर भी मैं खुश नहीं हूँ। कृपया मुझे बताएं कि सच्ची खुशी कैसे प्राप्त की जा सकती है। संत ने मुस्कराते हुए कहा, तुम्हें सच्ची खुशी चाहिए तो एक काम करो, बाजार जाओ और एक ऐसा व्यक्ति ढूंढो जो पूरी तरह से खुश हो और उससे उसकी कमीज मांगकर पहन लो। ऐसा करने से तुम्हें सच्ची खुशी मिल जाएगी। व्यापारी को संत की बात थोड़ी अजीब लगी, लेकिन वह संत के कहने पर निकल पड़ा। वह शहर के सबसे अमीर लोगों के पास गया, लेकिन सभी लोग किसी न किसी कारण से दुखी थे। फिर वह गरीबों के पास गया, लेकिन वहां भी कोई पूरी तरह से खुश नहीं था। आखिर में चलते चलते उसे एक गांव के किनारे एक चरवाहा मिला, जो बांसुरी बजा रहा था और बहुत खुश नजर आ रहा था। व्यापारी ने सोचा, ये व्यक्ति अवश्य पूरी तरह से खुश होगा। उसने चरवाहे से पूछा, क्या तुम पूरी तरह से खुश हो? चरवाहे ने मुस्कराते हुए कहा, हाँ, मैं बहुत खुश हूँ। मुझे किसी चीज़ की चिंता नहीं है। व्यापारी ने कहा, तो कृपया मुझे अपनी कमीज दे दो। चरवाहा हंस पड़ा और बोला, मुझे माफ करना, लेकिन मेरे पास तो कमीज ही नहीं है। ये सुनकर व्यापारी चौंक गया। उसने समझा कि खुशी बाहरी वस्तुओं से नहीं, बल्कि हमारे अंदर के संतोष और सादगी से मिलती है।
सच्ची खुशी पाने के लिए हमें अपने मन की शांति और आत्मिक संतुलन को महत्व देना चाहिए, न कि केवल भौतिक सुख सुविधाओं को। इस तरह व्यापारी ने सच्ची खुशी का रहस्य समझ लिया और संतोषपूर्ण जीवन जीने लगा। महालक्ष्मी हिंदू धर्म में धन, समृद्धि, सौभाग्य और वैभव की देवी हैं। उन्हें विष्णु की पत्नी और आदिशक्ति के रूप में पूजा जाता है। देवी लक्ष्मी को वैदिक और पुराणिक कथाओं में विशेष स्थान प्राप्त है और वे चार हाथों में कमल, शंख, चक्र और वर मुद्रा धारण करती हैं। उनका वाहन उल्लू है, जो बुद्धिमत्ता और ध्यान का प्रतीक है। महालक्ष्मी की पूजा विशेष रूप से दीपावली के समय होती है, जब लोग अपने घरों और व्यावसायिक स्थलों में देवी की कृपा प्राप्त करने के लिए लक्ष्मी पूजन करते हैं। मान्यता है कि इस दिन महालक्ष्मी धरती पर भ्रमण करती हैं और अपने भक्तों को धन और समृद्धि का आशीर्वाद देती हैं। देवी महालक्ष्मी को धन, ऐश्वर्य और वैभव की देवी मानने के साथ साथ वे धार्मिक और आध्यात्मिक सुख की भी प्रतीक हैं। वे ये सिखाती हैं कि जीवन में धन का महत्व तभी है जब उसका सही और नैतिक उपयोग किया जाए। महालक्ष्मी की कृपा से व्यक्ति को केवल भौतिक सुख ही नहीं, बल्कि मानसिक शांति और संतोष भी प्राप्त होता है। देवी लक्ष्मी की पूजा में प्रमुख रूप से श्री सूक्त, लक्ष्मी अष्टक और कनकधारा स्तोत्र का पाठ किया जाता है। उनके आठ स्वरूप, जिन्हें अष्टलक्ष्मी कहते हैं, धन, विद्या, शक्ति, धैर्य, साहस, विजय, ऐश्वर्य और संतान का प्रतीक माने जाते हैं।